जय माता दी दोस्तों, मैं Roshni Shukla, astrology and vastu expert, आप सभी का स्वागत करती हूँ astro roshni YouTube channel पर। दोस्तों, शुक्रवार का दिन माता अष्टलक्ष्मी का दिन माना जाता है। शुक्रवार का दिन माँ संतोषी का दिन माना जाता है और शुक्रवार का दिन वैभव के कारक ग्रह शुक्राचार्य का दिन माना जाता है। जिन पर शुक्र ग्रह की कृपा बरसने लगे, ऐसे रंक से रंक व्यक्ति को भी राजा बनते देर नहीं लगती है। तो आज के वीडियो में जानेंगे शुक्रवार के दिन किए जाने वाले उपाय और जानेंगे माँ लक्ष्मी और शुक्र को प्रसन्न करने के तरीके, जिससे आप भी लाखों करोड़ों में खेलने लगेंगे। बस आप इस वीडियो को अंत तक देखते रहिए और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें। दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं कि हमें शुक्रवार के दिन क्या करना चाहिए। शुक्रवार के दिन हमें चीनी का दान करना चाहिए। इससे शुक्र ग्रह मजबूत होता है। शुक्र के मजबूत होने से कभी धन का अभाव नहीं होता है। शुक्र जब मजबूत होता है तो धन दौलत, सुख समृद्धि, ऐशो आराम सब कुछ स्वतः ही प्राप्त हो जाता है। इस दिन किसी गरीब को चावल का दान करने से माता लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं। हो सके तो इस दिन दूध से बनी चीज़ों का भी दान करें। इससे कुंडली में धन योग बनता है। धन योग बनने से गरीब से गरीब व्यक्ति को भी धनवान बनते देर नहीं लगती है। माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए इस दिन माता लक्ष्मी को अपराजिता का फूल चढ़ाएं। तत्काल इच्छा पूर्ति करने के लिए माँ लक्ष्मी को गुलाब का इत्र चढ़ाएं और किसी सुहागिन महिला को श्रृंगार का सामान भेंट करें। अगर आप माँ लक्ष्मी को सिद्ध करना चाहते हैं तो गौ माता की पूंछ के शुरुआती हिस्से के पाँच या सात बाल चांदी की ताबीज में भरकर शुक्रवार के दिन पहन लें। इससे माता लक्ष्मी स्वतः ही सिद्ध हो जाती हैं और जीवन में धन का अभाव नहीं होता है। शुक्र को मजबूत करने के लिए इस दिन ओपल रत्न धारण करना चाहिए।
इस रत्न को धारण करने से धन का आगमन बढ़ने लगता है, पैसों की कभी कमी नहीं होती है और पारिवारिक कलह भी समाप्त हो जाता है। अब जानते हैं दोस्तों कि शुक्रवार के दिन हमें क्या नहीं करना चाहिए। तो इस दिन किसी को कर्ज या उधार नहीं देना चाहिए। इस दिन घर में शीशा खरीद कर नहीं लाना चाहिए, इससे घर में गरीबी आती है। इस दिन किसी भी प्रकार की नशीली चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए, साथ ही खट्टी चीज़ों का सेवन भी नहीं करना चाहिए, इससे माता लक्ष्मी अप्रसन्न हो जाती हैं। तो दोस्तों, ये थी छोटी सी जानकारी कि शुक्रवार के दिन हमें कौन से काम करने चाहिए और कौन से नहीं, जिससे माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करके आप धनवान बन सकते हैं। उम्मीद है कि आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और हो सके तो अधिक से अधिक लोगों को शेयर कीजिए। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। ईश्वर करे आपका दिन शुभ हो।